देखिए मैंने आपको ये कहा है कि पहले जो मेरे को हाई कमांड ने डूटी दी उन्होंने कहा आप उपचुनाओं में मैदान में उत्रें वो मैंने बड़ी निश्टा से इमानदारी से उसकाम को किया और उसमें जीत हासिल की जबकि विप्रीत परिस्तिती थी बीजेपी की सरकार केंदर में बीजेपी की सरकार हिमाचल परदेश में और मुख्यम मंतरी मंडी से उस स्थिती में मैंने वो चुनाव जीता जिसके लिए मैं हाई कमांड का बहुत बहुत धन्यवाद करते हूं दूसरी उन्हें ने जिमावारी मुझे परदेश अगध्ध्ष बना कर बेजा और उसके तहट मैंने पूरे हिमाचल परदेश का दोरा किया और जो बात हम सब अपनी लोगों से करना चाहते थे जो संदेश देना चाहते थे वो मैंने हर 68 केट से हलकों में जाकर दिया तो आगे भी जो हाई कमांड मुझे जिमावारी देगा उसको निभाने का बिल्कुल नहीं बिल्कुल नहीं कोई डर नहीं है आखिर कर कहीं तो हमको बैठके बात करनी है कहीं तो हमको कोई निरने पर आना है उसके लिए हम चिमला बैठे चंडिगर बैठे कहीं ना कहीं बैठके बात करेंगे यह कोई डर की बात नहीं है मैंडेट दिया है लोगों स्यारी जगाएं हैं जह हम बैठ सकते हैं बातचीत कर सकते हैं अगर लोगों को आने में दिखो तो हम चंडिगड़ भी बैठ सकते हैं क्या वजह रही जो जनता इतना मेंडे दिया कॉंग्रिस पैंशली स्कीमा और क्या-क्या मुद्दर रही बहुत सी बाते हैं जिसका जैसे ओप एस हम ने दिया महिलाओं को हमने कहा कि हिमाचल परदेश के किसान बागवान इस सरकार से नराज थे क्योंकि उन्होंने उनकी बात को अंदेखा किया उनकी बात को तवज्जो नहीं दी और हमने कहा हम आएंगे तो हम बागवानों का भी ख्याल रखेंगे किसानों का भी ख्याल रखेंगे और जो हमारी हिमाचल परदेश की गरीब जनता है जिसमें महिला हैं महिलाएं का मैंडेट हमारे को बहुत मिला इस बार क्यूंकि महिलाएं खुश थी कि कॉंग्रेस पार्टी ने हमारा ख्याल रखा और युवाओं को हमने रोजगार देने की बात की और युवाओं को हमने रोजगार दे थेक्ष में निभाईए हमारी हर तरीके से उन्होंने मदद किये हाज जो जो हमने उनको कहा उन्होंने उस बात को जहन में लिया और उस काम को क्या जिसके लिए हम हाइ कमांड का भार प्रेकर करते हैं कि आपने शुक्ला जी को भेज कर यहां पर हमारी बहुत मदद उन्हें पहले हैं, आप एलेक्षिन करना पड़ेगा, विए डिर्भधर का ही मॉडल है, एक चुनौती वाली सीट आपको दीगई आपने अपने बड़ा कैमपेलिंग अच्छा किया, आप है उस रहे से जा रहे जा रहे हैं, और अपने उस रहे हैं, तो फुल मैंडेट है, में आपको जनता क्या स्विकार कर रही है देखे मैं आपको सही तरीके से बोल रही हूं कि वीर भदर सिंगी का नाम हम नजर अंदाज नहीं कर सकते हमने इलेक्शन में भी ग्राउंड स्टर पे भी जाकर जो वोट मांगे हैं वीर भदर सिंग के किये हुए काम उनका नाम वह भी चलाए सेलेक्शन में और लोगों ने आखरी शर्दांजली के तौर पर उनको हमको वोट दिया है इस बात को हम निगलेक्ट नहीं कर सकते हैं जहां तक सीम की बात है डाट इस फॉर दा हाइक कुमार्ण अखरी सवाल मैं जब हम देख रहे हैं कॉंग्रेस सब्जगा ने राशा जो फिर आपने हमाचल में वो करिश्मा करके दिखाया तो किस तरीके से दिख रहे हैं हैं भीरभद्र नाम आगे चला या आपका काम बत एक नहीं नहीं उसमें सबी कुछ समिले थे